वीर बाल दिवस सुर्ख्यों में हैं। इसके साथ ही ट्रेंड में है औरंग जेव। यही कारण है कि ट्विटर पर ओरंग जेव ट्रेंड करने लगा इसी पर कुछ लोगों का कहना है कि पीएम ने मध्यूगीन काल के बारे में क्यों बात की और इस मुत्य पर बोलना कितना प्रासंगिक है जबकि कई अन्ने लोगों का मानना था कि औरंग जेव का उनका उलेक प्रासंगिक रहा क्योंकि उसने गुरू गोविन सिंग के बच्चों को मार डाला था पीएम मोदी का कहना है कि साहिब जादों ने इतना बड़ा बलीदान और त्याद किया अपना जीवन नियोच्छावर कर दिया लेकिन इतनी बड़ी शोरे गाथा को भुला दिया गया लेकिन अब नया भारत दशकों पहले हुई एक पुरानी भूल को सुधा रहा है उस यु और दूसरी तरफ भारत के प्राचीन सिध्धानतों के अनुसार ज्यान और जीवन जीने वाले हमारे गुरू थे प्रदान मंत्री ने कहा अगर हमें भारत को भविश्य में सवलता के शिकरों तक ले जाना है तो हमें अतीत के संकुचित नजरियों से भी आजाद होना होग इसलिए आजादी के अमरत काल में देश ने गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ती का प्राण फुका है हम आजादी के अमरत महतसम में देश के स्वाधिनिता संग्राम के इतियास को पुनर जीवित करने का प्रियास कर रहे हैं स्वाधिनता सैनानियों, वीरांगनाओं, आदिवसी समाज के योगदाओन को जन दन तक पहुँचाने के लिए हम काम कर रहे हैं कारिक्रम में शामिल होने आए एक यूवक ने कहा कि ये हमारे लिए खुशी की बात है कि आजादी के 75 साल बात ऐसा हो रहा है जब साहिब जादों की कुरबानी का सम्मान किया